Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं love syndrome three the series episode four के spoiler के बारे में। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक ईट डे के लिए खाना बनाने की कोशिश करता है, पर जबकि उसने ये सब कभी किया ही नहीं, इसलिए उससे खाना नहीं बन पाता, क्योंकि हमेशा डे ही ईट के लिए खाना बनाता था। पर जैसे कि अब वह बीमार है तो ईट खुद के लिए और बाकी सब के लिए फिर से रात को खाना बनाने की कोशिश करता है। तो डे ईट को पूछता है, क्या तुम्हारा खाना बनाना हो गया? पर वो देखता है ईट ने सब कुछ बिखरा दिया है, इसलिए डे गुस्से से ईट से कहता है, क्या तुम सिर्फ राइस भी नहीं बना सकते? इधर नाइट ईट के पास जाकर उसको मदद करने की कोशिश करता है और डे से कहता है, ईट के कैसे खाना बनाना आएगा, जबकि हमेशा आपने ही बड़े प्यार से पी ईट के लिए ये सब किया है। नाइट की बात सुनकर डे को फिर से भरोसा नहीं होता कि उसने नाइट के अलावा किसी और के लिए भी खाना बनाया है। फिर अगले दिन नाइट और गियर मिलके ईट और डे को बाहर घुमाने लेकर जाने की प्लानिंग करते हैं, क्योंकि वो लोग डे को कुछ जगह पर लेकर जाना चाहते थे जिसको देखकर शायद डे को कुछ याद आ जाए। इसलिए ईट डे और अपने लिए दो टी शर्ट लेकर आता है जिसमें लिखा हुआ था Staborn Boyfriends, और ईट डे को ये पहनने को कहता है, पर एज यूजुअल डे राज़ी नहीं होता, इसलिए ईट नाराज़ हो जाता है। फिर आखिर में डे वो शर्ट पहनने को मान ही जाता है और वो सब नदी पर घूमने जाते हैं। पर ईट ने अभी तक अपना मुंह फुलाकर रखा था, इसलिए डे उससे पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ लड़कियों जैसे बिहेव कर रहे हो? इससे ईट को हंसी आती है और वो कहता है, हाँ थोड़ा सा। इसके बाद जब सभी घर वापस आ जाते हैं तो मीन ईट और डे से मिलने आती है और ईट से कहती है, तुम्हारे लिए एक टॉनिक लाया हूँ जिससे तुम खुश हो जाओगे। अपनी दोस्त की बात सुनकर ईट थोड़ा सा खुश हो जाता है और मीन को रात को उसके साथ डिनर करने को इनवाइट करता है। फिर जब सभी लोग मतलब नाइट, गियर, नील, निक, डे, ईट सभी एक साथ बैठकर खाना खा रहे थे, तभी मीन डे से कहती है, मुझे माफ़ कर देना, मैं तुमसे हॉस्पिटल मिलने नहीं आई। मीन की बात सुनकर डे अपने एज यूजुअल रूखी आवाज़ में कहता है, इसको इतना डिफ़िकल्ट मत बनाओ क्योंकि मैं तुम्हें नहीं जानता। और वो इट से इस बारे में पूछता है तो इट कहता है कि मीन बस उसका दोस्त है। तो यहाँ पर उनके पास्ट का एक सीन भी दिखाया जाता है जब डे को पता चला था कि मीन इट की एक्स गर्लफ्रेंड थी। फिर सभी के जाने के बाद ईट जब डे को वॉशरूम लेकर जाता है तो डे ईट का गला दबाकर उसको दीवार पर पुश करके कहता है, तुम्हारा और मीन का क्या रिश्ता है? जैसे कि ईट डे के ऐसे बिहेवियर से परिचित था तो वो तुरंत डे से कहता है, मैंने कहा ना वो बस एक दोस्त है। डे फिर से पूछता है, तो तुम्हारा और मेरा क्या रिश्ता है? ईट जल्दी से कहता है, हम बॉयफ्रेंड्स हैं, क्योंकि उसको अपने गले की बहुत फिक्र हो रही थी जो कि डे के हाथों पर था। पर लगता है डे ईट की जवाब से खुश हो जाता है। फिर ट्रेलर के लास्ट सीन में हम देखते हैं डे ईट से कह रहा है, अगर ये मुझसे जुड़ा हुआ है तो ये बहुत ही अनकंफर्टेबल है, तो तुम कहीं पर जाकर मर सकते हो। डे की ऐसी बात सुनकर ईट को बहुत रोना आ रहा था। ओके गाइस, spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।